तिब्बत में निंगमापा संप्रदाय उत्पीड़न की घटनाओं के कारण देश छोड़कर भाग गए और Sikkim और Bhutan जैसे स्थानों में शरण ले ली। 1642 में Khye Bumsa की पांचवीं पीढ़ी के वंशज फुटसोंग नामग्याल को Sikkim में निंगमापा आदेश के संस्थापक रिम्पोचे लात्सुन चेम्पो और दो सम्मानित लामाओं के द्वारा युक्सम में पहले Chogyal के रूप में प्रतिष्ठित किया गया। Sikkim के टेरिटरी में नॉर्थ में चुम्बी वैली, Bhutan में हाजोंग तक, Nepal में अरुण नदी तक और वेस्ट बंगाल के जलपाईगुड़ी जिले तक अधिकांश भाग शामिल थे। 1670 में पुनसोंग नामग्याल के बेटे ने उनके बाद राजभार संभाला और कैपिटल को युक्सम से राबदेनसे में ट्रांसफर किया। Chogyal के हाफ सिस्टर जिनको थ्रोन नहीं मिला के मदद से 1700 में Bhutan ने Sikkim पर अटैक किया, बट तिब्बत की मदद से Sikkim ने भूटानियों को वापस भेज दिया और Chogyal को सिंहासन वापस मिला 10 साल बाद। Sikkim के कालिम्पोंग और उसके नॉर्थ के जो भी पार्ट्स थे, Sikkim lost all of that to Bhutan. 1717 और 1733 के बीच Sikkim राज्य को पश्चिम में Nepal और पूर्व में Bhutan के द्वारा कई छापों का सामना करना पड़ा, जिसके समापन नेपालियों द्वारा राजधानी रबदेनसे के डिस्ट्रक्शन के साथ हुआ। Sikkim के समर्थन करने और वर्तमान Nepal ke Gorkha संप्रदाय के खिलाफ तिब्बत की रक्षा करने के लिए चाइना ने Sikkim का समर्थन करने के लिए सेना भेजी। गोरखा पर बाद में हार के साथ चाइनीज किंग डायनेस्ट ने Sikkim पर नियंत्रण स्थापित कर दिया। ब्रिटिश के इंडिया आने के बाद 1819 में Sikkim ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट बना और धीरे धीरे उसको और सॉवरेनिटी मिला अगले 30 सालों में। 1914 में ऑक्सफोर्ड एजुकेटेड Sidkeong Tulku, जो कि टेंथ Chogyal थे, राजा बने और नए एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए। लेकिन एक साल के अंदर ही उनकी मौत हो गई और उनके भाई ताशी नमग्याल इसके बाद Sikkim के Chogyal बने। 1975 में जाके 16 मई में Sikkim India का 22वां राज्य बना। लेकिन जिस तरीके से रेफरेंडम वोट के थ्रू Chogyal के अथॉरिटी को, मोनार्की को अबॉलिश किया और ये कदम उठाया गया, उसे वाइडली क्रिटिसाइज किया गया, बट उससे फर्क नहीं पड़ा और अल्टीमेटली कॉन्स्टिट्यूशन के 36 अमेंडमेंट के थ्रू Sikkim को फुल स्टेटहुड मिला। NortheEastParNazar का ये एपिसोड अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे YouTube Channel को Subscribe करें। हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी फॉलो करें। नमस्कार।